वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को आपके फ़ोन के डायल पैड में एक ऐसी सेटिंग बताऊँगा, जिस सेटिंग को यूज़ करके आप भी अपने फ़ोन के डायल पैड में इस तरीके से किसी की भी photo लगा सकते हैं। अपनी photo लगाना चाहो, अपनी photo लगा सकते हैं, गर्लफ्रेंड की photo लगाना चाहो, गर्लफ्रेंड की photo लगा सकते हैं, या फिर यहाँ पर आप जिसकी भी photo सेट करेंगे उसी की photo आपके फ़ोन के डायल पैड में सेट हो जाएगी। इस सेटिंग के बारे बताने से पहले सबसे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो आपको वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। इसके बगल में आप सभी को घंटी के ऊपर क्लिक करके ऑल के ऊपर आप सभी को सेट कर लेना है। इसके बाद आप सभी को वीडियो के कमेंट में जाके आप सभी को छोटा सा कमेंट भी लिख देना है। तो कमेंट में आप सभी को लिख देना है set photo in dial pad, ठीक है। इस तरीके से सबसे पहले यहाँ पर आपको सेट photo लिख देना है। इसके बाद इन लिखने के बाद यहाँ पर आपको डायल पैड लिख देना है। अब जैसे ही आप कमेंट में यहाँ पर, चलिए मैं भी लिख देता हूँ, तो जैसे ही आप कमेंट में set photo in dial pad लिख देंगे तो ये लिख के आप सभी को सेंड कर देना है। अब जैसे ही आप ये लिख के सेंड करते हैं तो चलिए मैं आप सभी को बता देता हूं कि आखिर आप सभी को अपने फोन के डायल पैड में कौन सी सेटिंग करनी है, जिस सेटिंग को करने के बाद से आप अपने फोन के डायल पैड में photo को सेट कर सकते हैं। डायल पैड में photo की सेटिंग करने के लिए सबसे पहले आप सभी को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक ऐप का लिंक मिल जाएगा। उस लिंक के ऊपर क्लिक करके आप सभी को सबसे पहले अपने फोन में ये वाली एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना, ठीक है। अब एप्लीकेशन को जैसे आप डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पर आपको क्लिक क्लिक इस तरीके से करते रहना है और यहाँ पर आपको डबल टैप इस तरीके से कर देना है। इसके बाद आपको वापस से क्लिक करना है और यहाँ पर आप सभी के सामने परमिशन का ऑप्शन आएगा, आपको ओके करना है और इसको आप सभी को सबसे पहले हाई कर देना है। इसके बाद आप सभी को इसके ऊपर टिक करना है, अलाउ कर देना, ठीक है। यहाँ पर आपको सारी परमिशनों को यहाँ पर आपको टिक कर देना है, इस तरीके से आपको टिक करके अलाउ कर देना है और ये वाला ऑप्शन भी आप सभी को ऑन करके बैक चले जाना है। अब जैसे आप बैक आएंगे तो यहाँ पर आप सभी के सामने एक डायल पैड आ जाएगा जहां पर आपको photo वाली सेटिंग करनी है। तो सिंपली आप सभी को डायलर के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आप सभी के सामने ये जो थीम का ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब इसके ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बैकग्राउंड के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आप सभी को पिक इमेज के ऊपर क्लिक कर देना, ठीक है। तो जैसे आप पिक इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर पिक इमेज के ऊपर दोबारा से क्लिक करना है और आपकी गैलरी में जो भी photo है, जिस भी photo को आप सेट करना चाहते हैं, जैसे ये वाली photo मैं आपको सेट करके दिखा देता हूं, तो सिंपली आपको क्रॉप कर लेना है। इसके बाद आपको अप्लाई के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको ओके कर लेना है। अब जैसे ही आप ओके करेंगे तो आपकी जो photo है यहाँ पर डायल पैड में सेट हो चुकी होगी। उसके बाद दोस्तों जब भी आप अपने डायल पैड को ओपन करेंगे, इस वाले डायल पैड को ओपन करेंगे तो यहाँ पर यही वाली photo नजर आने वाली है। तो इस तरीके से ये जो सेटिंग है आप अपने फोन के डायल पैड में कर सकते हैं। Thank you.